जय हिंद दोस्तों, welcome to Shaurya classes. आज का हमारा टॉपिक है B A programme third year political science के एक विषय का Public Administration. अक्सर देखा गया है कि Public Administration में एक क्वेश्चन या तो शॉर्ट नोट्स में या तो मेन क्वेश्चन में आ जाता है। वैश्वीकरण क्या है, इससे आप क्या समझते हो और इसके गुण और इसके अवगुण क्या होते हैं। वैसे तो ये एक कॉमन क्वेश्चन है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे जानते हैं कि वैश्वीकरण क्या है, इसकी विशेषता या इसके गुण और अवगुण के बारे में। वैश्वीकरण को ही भूमंडलीयकरण के नाम से जाना जाता है, वैश्वीकरण को ही ही Globalization के नाम से जाना जाता है। यहाँ मैं आपको आसान शब्दों में बताना चाहता हूँ, वैश्वीकरण का अर्थ होता है एक देश का विश्व के अनेक देशों के साथ संबंध स्थापित करना, चाहे वो संबंध आर्थिक रूप से हो, चाहे वो संबंध राजनीतिक रूप से हो, चाहे वो संबंध धार्मिक रूप से हो, चाहे वो संबंध सांस्कृतिक रूप से हो। हम कह सकते हैं एक देश का विश्व के अनेक देशों के साथ संबंध स्थापित करना ही वैश्वीकरण कहा जाता है। वैसे तो वैश्वीकरण की प्रक्रिया उस टाइम शुरू हो गई थी जब मनुष्य सभ्यता ने एक स्थान से दूसरे स्थान पे आना जाना शुरू कर दिया था। जब एक स्थान के लोग दूसरे क्षेत्र के लोगों के पास जाते थे तो वो उनसे उनसे कन्वर्सेशन करते थे, वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान करते थे। परंतु वैश्वीकरण का जो रूप, असली रूप 1991 के बाद सामने आया, 1991 के बाद सामने आया है। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे पूरे विश्व पे सिर्फ एक ही महाशक्ति का वर्चस्व हो गया जो कि अमेरिका थी। हम सभी जानते हैं कि अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में, अर्थात अमेरिका और यूएसएसआर के बीच में कोल्ड वॉर हुआ था, शीत युद्ध जिसे हम, हम कहते हैं, जो कि सन 1945 से लेके 1991 तक रहा था। और 1991 में यूएसएसआर पूरा खत्म हो गया था और सोवियत संघ खत्म होने के साथ ही रूस की, रूस का निर्माण हुआ था। तो पूरे विश्व पे अमेरिका का ही वर्चस्व है। तो अब हम ये जानते हैं, जैसे 1991 से पहले भारत में इतना ज़्यादा डेवलप नहीं था। क्यों? क्योंकि भारत में वैश्वीकरण बहुत थोड़े हद तक ही था। परंतु 1991 के बाद वैश्वीकरण ने काफ़ी तेज़ी से अपने पैर पसारने शुरू कर दिए। जस्ट because of MNC कंपनियां, अमेरिका ने अपना वर्चस्व पूरे विश्व पे डालने की कोशिश करी। अब आपको वैश्वीकरण का अर्थ समझ में आ गया होगा। एक देश का विश्व के दूसरे देशों के साथ संबंध स्थापित करना वैश्वीकरण, वैश्वीकरण कहलाता है। इसी को भूमंडलीयकरण कहा जाता है, इसी को ही Globalization के नाम से जाना जाता है। ये जो संबंध होता है वो आर्थिक रूप से हो, हो सकता है, राजनीतिक रूप से हो सकता है, सांस्कृतिक रूप से, सामाजिक रूप से, धार्मिक रूप से, किसी भी प्रकार से। जब वस्तुओं और सेवाओं का एक देश में से दूसरे देश में जब वस्तुएँ और सेवाओं का आदान प्रदान होता है तो वो वैश्वीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत ही होता है। तो आइए अब हम बात करते हैं आर्थिक रूप से ये कैसे संबंधित है। भाई जैसे भारत आज अमेरिका से व्यापार करता है, अमेरिका से करता है, जापान से करता है, इंग्लैंड से या फिर या फिर किसी भी कंट्री से जब भारत व्यापार करता है तो वो आर्थिक रूप से ही हुआ। अर्थात भारत अपनी मुद्रा उनको देता है या उनकी मुद्रा अपने पास भी रखता है और उनकी मुद्रा में ही उनको उनका भुगतान करता है। जैसे अगर भारत में जब जब खाड़ी देशों से पेट्रोल को मंगाया जाता है तो उनको जो भुगतान किया जाता है वो उनकी मुद्रा में या फिर अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा जो डॉलर के रूप में की जाती है। तो हम कह सकते हैं कि मुद्रा का आदान प्रदान मतलब जो करेंसी होती है उसका आदान प्रदान आर्थिक रूप है। इसी के साथ साथ वस्तुओं का आदान प्रदान, आज हम लोग जो आईफोन यूज़ कर रहे हैं या जो जो अन्य कंपनी के जैसे सैमसंग के हैं, जैसे वीवो है और अदर कंपनी के आईफोन यूज़ कर रहे हैं, गाड़ियों को यूज़ कर रहे हैं, जैसे किया की गाड़ियाँ आ गई, मर्सिडीज़ है या अन्य गाड़ियाँ आ गई, और जो वस्तुएँ हैं, सेवाएँ का आदान प्रदान हो रहा है। भाई इनका जो जो मूल स्थान है वो तो दूसरी जो कंट्री है वहाँ है, परंतु ये भारत में भी मिल रही हैं। हम कह सकते हैं कि वस्तुओं का आदान प्रदान हो रहा है, सेवाओं का आदान प्रदान हो रहा है। सेवाओं के आदान प्रदान में हम कह सकते हैं कि आज भारत के डॉक्टर, भारत के इंजीनियर विदेशों में जाके अपनी सेवा प्रदान कर रहे हैं। ऐसे विदेशों के जो डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, वो इंडिया में आके अपनी सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं। आज भारत के जो डॉक्टर हैं वो अमेरिका में अपनी सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं। आज भारत का आईटी फील्ड विश्व को एक नई राह पे लेके जा रहा है। तो ये आर्थिक रूप हो गया। आर्थिक रूप में हम ये भी ऐड कर सकते हैं कि आज आज एक देश के व्यक्ति दूसरे देश में जाके रोजगार पाने की कोशिश करते हैं एक्सेट्रा। इसी के साथ साथ अगला पॉइंट है राजनीतिक रूप से। भाई वैश्वीकरण में राजनीतिक संबंध तो स्थापित होता है। जैसे आपने देखा होगा प्रधानमंत्री श्री श्री नरेंद्र मोदी जब अमेरिका जाते हैं, कनाडा जाते हैं, इंग्लैंड जाते हैं, फ्रांस जाते हैं, रूस में जाते हैं, तो वहाँ पे वहाँ के राजनेताओं से मिलते हैं, वहाँ से कुछ संधियाँ करते हैं, वहाँ पे किसी भी पर मतलब वहाँ पे कुछ जैसे दस सूत्री कार्यक्रम पे हस्ताक्षर करके आए या फिर या फिर किसी ऐसी संधि पे हस्ताक्षर करके आए आते हैं जिससे देश को फ़ायदा होता है। अभी जब मोदी जी या फिर या फिर भारत सरकार के द्वारा रूस के साथ जो भी संबंध स्थापित किया गया है, उसमें ये बताने की कोशिश की गई है कि रूस अब भारत को जो कच्चा माल, जो कच्चा ऑयल है, वो सस्ते कीमतों पे देने की कोशिश करेगा, जो कि भारत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इसी के साथ साथ है राज्यों के बीच संबंध स्थापित करना। यहाँ पे राज्यों का अर्थ है कि मुल्कों के बीच, कंट्री के बीच संबंध स्थापित करना।
अगला पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे संगठनों का निर्माण करना। आज भारत विश्व के एक महाशक्ति के रूप में उभर के सामने आया है। हम सभी ये जानते हैं कि 2023 में भारत में ही जी ट्वेंटी का सम्मेलन होना है, भारत ही उसका मेन आयोजक होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे राजनीतिक रूप में आज भारत की जो जो एक पावर है वो एक सुपर पावर के रूप में उभर के सामने आ रही है। इसी के साथ साथ जैसे कि जैसे यूएनओ है, सार्क है, आसियान है, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऐसे संगठन हैं जो कि राजनीतिक रूप से जुड़े हुए हैं। इसी के साथ साथ अब अगर हम सांस्कृतिक रूप की बात करते हैं तो सांस्कृतिक रूप में रीति रिवाजों का आदान प्रदान होता है, खान पान का आदान प्रदान होता है, वस्त्रों का आदान प्रदान होता है, भाषा का आदान प्रदान होता है। आज जैसे कि हम ये जानते हैं कि भाई हम जैसे जीन्स पहनते हैं, कोट पैंट पहनते हैं, तो ये भारतीय परिधान तो नहीं है, ये विदेशी परिधान है। हमारा तो जो कल्चर में था धोती, जो धोती है, कुर्ता है, ये इन सब चीज़ों को पहना जाता था, परंतु आज हम उनके रीति रिवाज को फॉलो करते हैं। भाई पच्चीस छब्बीस दिसंबर, एक जनवरी, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर, इन सब चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं। आजकल स्कूलों में एक नए नया फेस्टिवल भी शुरू हो गया, होलोविन या होलो ऐसे कुछ है, वो भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे इसी प्रकार से आपने देखा होगा कि जब भारत आज़ाद हुआ था पंद्रह अगस्त को, तो सऊदी सऊदी अरब में, इंग्लैंड में, यूएसए में, यहाँ तक कि रूस में, यहाँ तक कि मुस्लिम कंट्रियों ने भी भारत के आज़ादी के दिवस को सेलिब्रेट करने, भारत के आज़ादी के दिवस को सेलिब्रेट किया था। तो यहाँ पे रीति रिवाजों का आदान प्रदान होता है। जब भी मोदी जी किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं तो उस मुल्क के लोग भारतीय जो जो भारतीय वस्त्र होते हैं उनको पहन के आते हैं और मीन्स एक अच्छा मैसेज प्रदान करते हैं कि भाई हम भी आपकी संस्कृति को अपना रहे हैं। इसी के साथ साथ भारतीय भी उनकी संस्कृति को अपनाते हैं। खान पान का यहाँ तो आपको पता ही हो गया होगा, जैसे हम जैसे हम पिज़्ज़ा खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, और ये जैसे इटालियन खाना हो गया, चाइनीज़ खाना हो गया, ये इंडिया को तो है नहीं, ये भारत से, ये भारत के बाहर का है, तो आज हम उनको अपनाते हैं। इसी प्रकार से जो फॉरेनर्स होते हैं वो इंडिया के खानों का स्वाद आनंद प्राप्त करते हैं। ये सारा सा, ये जो आदान प्रदान है सभी वैश्वीकरण के अंतर्गत बहुत सिंपल है। ये आप अपने शब्दों में कुछ भी उतार सकते हो, लेकिन शर्त ये है कि आप जो उतार रहे हो उसको आपको आपके आंसर से कनेक्ट करना पड़ेगा, और answer should be in points. Answer आपके हमेशा पॉइंटों में होने चाहिए। इसके साथ साथ ये बता दिया वस्त्रों का आदान प्रदान, भाषा का आदान प्रदान। जब भी आप कहीं पे जाते हो तो भाई भाषा बोलते हो कि आजकल जो कहा जाता है जैसे इटालियन होगी, जर्मनी होगी, इंग्लिश होगी, फ्रेंच होगी, इन भाषाओं का हम यूज़ करते हैं। तो ये वैश्वीकरण है, वो हमारी हिंदी भाषा को सीख रहे हैं, संस्कृत भाषा को सीख रहे हैं, परंतु जो भाषा को बोलने का हिंदी में जो आनंद प्राप्त होता है, संस्कृत में जो बोलने का आनंद प्राप्त होता है, जो उसमें भाव आते हैं, वो और किसी भाषा में नहीं देखने को मिलते। तो कोशिश करिएगा कि अपनी मातृ अपनी मातृभाषा में ही संवाद कीजिएगा। इसके साथ साथ है वैश्वीकरण के गुण और अवगुण। बहुत सिंपल है, अगर किसी चीज़ की एक विशेषता है वही उसके अपोजिट पॉइंट उसकी हानियाँ हो जाएगी। सिंपल सा है, जैसे कृषि क्षेत्र का विकास। भाई वैश्वीकरण के गुणों में हम कह सकते हैं जो कि तीन सेक्टर होते हैं, प्राथमिक सेक्टर, द्वितीय सेक्टर और तृतीय सेक्टर। जैसे प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और tertiary sector. Primary sector agriculture से संबंधित होता है। आज वैश्वीकरण के द्वारा जो कि विदेशों में तकनीक अपनाई जाती है, यूरोप में जो एग्रीकल्चर में तकनीक अपनाई जाती है, जो यूरिया अपनाया जाता है, जो फर्टिलाइज़र अपनाया जाता है, आज हम वो इंडिया में अपना सकते हैं। इससे हमारे जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में विकास, आज जो यूरोपियन कंट्रियों में जो एजुकेशन का सिस्टम था वो आज हमने यहाँ पे अपनाया। भाई वैश्वीकरण से शिक्षा के क्षेत्र में भी तो विकास हुआ है, जब से कंप्यूटर आया है, इंटरनेट आया है, लैपटॉप आया है, ये सब चीज़ें आई हैं, हमारे एजुकेशन सिस्टम अच्छा हुआ है। भाषाओं का आदान प्रदान हुआ है, जीवन स्तर काफ़ी ऊंचे हुए हैं, साथ के साथ उपभोक्ताओं के पास अब ऑप्शन है, उनके पास अब विकल्प हैं। इसके साथ साथ तकनीक में भी वृद्धि हुई है। आज जो तकनीक आ, आज जो इंडिया में सेवन जी है वो यूरोप में, आज जो इंडिया में फाइव जी है वो अब यूरोप में सेवन जी भी आ गया है। तो अब जब वहाँ पे सेवन जी आ गया तो यहाँ पे भी एक दो साल में कुछ टाइम में सेवन जी आ जाएगा। तो तकनीक का आदान प्रदान, इसी प्रकार से एकता स्थापित अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जब कोई संगठन का निर्माण होता है, जैसे यूएनओ है, जी ट्वेंटी है, आसियान है, यूरोपियन यूनियन है, सार्क है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जब एकता का इस निर्माण होता है तो शांति शांति बनी रहती है, पूरा विश्व एक प्रकार से एक परिवार आ जाता है। जैसे आप कभी मॉल में में आप जाते हो तो वहाँ पे देखते हो एक छत के नीचे ही विश्व की बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती हैं, बड़ी बड़ी कंपनियों के प्रोडक्ट होते हैं। इसी प्रकार से रोजगार के अवसर, आप इंडिया में पढ़ते हो, अच्छे अच्छी तालीम हासिल करके आप अमेरिका, कनाडा, यूके, यूएस कहीं दूसरी दूसरे मुल्क में चले जाते हो ज़्यादा पैसे कमाने, अपना विकास करने। इसके ये सारे थे गुण। आप कुछ भी लिख सकते हो, बस शर्त ये है कि आपको अपने आंसर को कनेक्ट करना पड़ेगा। अगला पॉइंट है इसके अवगुण। अवगुण में हम कह सकते हैं इसी के अपोजिट, भाई अमीरों और अमीर तथा गरीब की जो असमानता है वो और अधिक हो रही है। जैसे भाई आज भारत में जो डोमिनोज है, जो पिज़्ज़ा जैसे खाया जाता है, कोल्ड ड्रिंक पी जो जाती है, जब आप कोल्ड ड्रिंक किसी शॉप से लेते हो, क्या आप वहाँ पे ये अब बोलते हो कि भैया दो रुपये कम कर दो, पाँच रुपये कम कर दो? बिल्कुल नहीं। पर आप जो आपके आसपास जो कि गन्ने की शॉप होती है, जब आप वहाँ से गन्ने का जब जूस पीते हो तो आप वहाँ से बोलते हो भैया पाँच, भैया थोड़ा और इसको भर दो या दो रुपये कम कर दो, पाँच रुपये कम कर दो। इट मीन्स क्या है भाई, अमीर मुल्क तो अपने प्रोडक्ट को मतलब डेवलपिंग कंट्री में बेच रहा है और आप वहाँ पे कोई भी बार्गेनिंग नहीं करते। पर जो आपके घर के आसपास के जो भी जो मतलब जो इंसान हैं, जो छोटे दुकानदार हैं, उनसे आप बार्गेनिंग करते हो। इट मीन्स अमीर और व्यक्ति अमीर हो रहा है, गरीब व्यक्ति और गरीब हो रहा है। अमीर और गरीब के बीच की खाई और ज़्यादा बढ़ जाती है। जैसे ही मॉल आने शुरू, जैसे ही मॉल आने शुरू हो गए तो ये जो मार्केटें होती थी, जो ये फुटपाथ पे अब मार्केट थी, ये धीरे धीरे सीमित होती जा रही है। अगला पॉइंट है यार, बहुत कुछ है इसके बारे में, इतना है कि आप एक पूरी एग्ज़ाम शीट भर सकते हो, इतना ज़्यादा इसमें कॉन्टैक्ट है, मतलब इतना ज़्यादा इसमें कॉन्सेप्ट है कि आप पूरा एग्ज़ाम शीट भर सकते हो। अगला पॉइंट है रीति रिवाजों को भूलना। भाई हम दूसरों के रीति रिवाजों को अपना रहे हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि गांधी जी कब एक्सपायर हुए थे या फिर भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? हम अपने रीति रिवाजों को भूल रहे हैं, हम अपनी संस्कृति को भूल रहे हैं। आज जब हम जब हम मेट्रो में जाते हैं या फिर कहीं पे जाते हैं, अपने फ्रेंड्स को हाय हेलो से संबोधित करते हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, ना तो हम नमस्कार बोलते, ना हम सत श्री अकाल बोलते, ना अस्सलाम वालेकुम बोलते। मतलब हम अपनी संस्कृति को भूलते हुए हम ये सोचते हैं भाई इंग्लिश में बात करें ताकि सामने वाले को एक अच्छा मैसेज जाए कि हाँ भाई बंदा पढ़ा लिखा है। तो हम अपने रीति रिवाजों को भूल रहे हैं। इसी के साथ साथ हम अपने कल्चर को भूल रहे हैं। पहले क्या होता था, जो शादियाँ होती थी भाई वो माता पिता की इच्छा के अनुसार होती थी। आजकल लड़के लड़कियाँ अपनी मतलब अपने साइड से ही देख के शादी कर लेते हैं। ये एक अच्छा पॉइंट भी है, पर इसके कुछ बुरे इम्पैक्ट भी होते हैं। ये एक अलग से विषय हो जाएगा। अब अगला पॉइंट है आतंकवाद में वृद्धि। भाई जब आना जाना एक मुल्क का विश्व के अनेक मुल्कों के साथ संबंध स्थापित होएगा तो पहले आतंकवाद बिल्कुल नहीं होता था, परंतु अब आतंकवाद में वृद्धि हो गई। इसके साथ साथ है अब बीमारियों में वृद्धि। आई थिंक ये पॉइंट तो आपको काफ़ी अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। चीन से एक ऐसी बीमारी शुरू हुई जिसने पूरे विश्व को अपनी चपेट में ले गया। जी हाँ, कोविड नाइन्टीन आज पूरा विश्व उसकी चपेट में आ गया था। ये क्यों आया? ये इसीलिए तो आया था क्योंकि एक देश के व्यक्ति दूसरे देश में जा रहे थे, वो घूम रहे थे, वैश्वीकरण के द्वारा ही आया। इसके साथ साथ प्रदूषण में काफ़ी वृद्धि हुई है भाई, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा अब एसी का यूज़ कर रहे हैं, गाड़ियों का यूज़ कर रहे हैं, तकनीक का यूज़ कर रहे हैं, तो जो एनवायरनमेंट में कार, जो एनवायरनमेंट काफ़ी मीन्स काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा हो जाता है, है जिससे कि तापमान में वृद्धि हो जाती है। मतलब बहुत कुछ है यार, मतलब आप कुछ भी आंसर कर सकते हो, बस शर्त है कि आपको अपने आंसर को जोड़ना पड़ेगा। अगला पॉइंट है पूंजीवादी वस्तुओं का वर्चस्व। आज आज जब आप मार्केट में जाते हो तो आप ये देखते हो कि भाई हर एक ब्रांड की चीज़ें आपको आपकी मार्केट में मिल जाएगी, क्या वो यूएसए की ब्रांड हो, क्या वो किसी का भी हो। आज विश्व की सौ से सौ से ज़्यादा बड़ी कंपनियों जो है वो अमेरिका में है, इट मीन्स पूंजीपतियों की है। और भारत में अब तो भारत में धीरे धीरे स्टार्टअप शुरू हो रहा है, भारत की भी कंपनियां बढ़ बढ़ रही हैं, परंतु जो ऑलरेडी डेवलप कंट्रियां हैं आज उनके प्रोडक्ट काफ़ी मार्केट में फैले हुए हैं। अगर हम कोका कोला या फिर पेप्सी की भी बात करते हैं तो आज इनको हराने वाला या इनको हटाने वाला कोई दूसरी या फिर तीसरी कंपनी अभी तक नहीं आई है। और जैसे कि जो गांव की कंपनी होती है, जैसे गन्ने का जूस हो गया, सोनिका होगी, या जो छोटे मोटे जो कंपनी है जो एक दो शहर तक या गाँव तक सीमित होती है वो होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हाँ, और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो आज मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।